ओम शांति। मैं सभी आश्रम के नुमाइंदों को, प्रबुद्ध जनता को नमन करता हूँ। जैसे कि मुझे आदेश हुआ है कि मैं कुछ अपने विचार साझा करूँ। मैं यहाँ 2012 से ब्रह्म कुमार ईश्वरी विद्यालय से जुड़ा हूँ। इस फाउंडेशन के साथ मैंने 2012 भाई खेम चंद जी के साथ माउंट आबू में शिविर अटेंड किया, तो मुझे बड़ी ज्ञान की अनुभूति हुई और जीवन में एक चेंज सी आ गई और पता चला कि ईश्वर विद्यालय क्या है। ये फाउंडेशन जैसा कि आप सभी जानते हैं 1936 से हैदराबाद सिंध, जो कि अब पाकिस्तान में है, वहाँ से स्टार्ट हुई और आज पूरे संसार में फैली हुई है। हमारी समाज की जितनी कुरीतियाँ हैं उनको ख़त्म करने के लिए आज का जो समाज है वो बुरी तरह से ग्रसित हो चुका है, नशे से ग्रसित है, कोई भाईचारा नहीं है। ये हमें सिखाती है कि कैसे प्योरिटी रखनी है, आप कैसे ऑनेस्ट रहेंगे। और जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य जो कि हर एक आदमी चाहता है, शांति हो, शांति मिले। जैसे ओम शांति से ही ये जो नारा निकला है ओम शांति, तो इसी में ही सब निचोड़ निकला हुआ है। सारा जीवन का निचोड़ क्या है कि हमें शांति चाहिए। जीवन चलाने के लिए भाग दौड़ है, आदमी बुरी तरह से उलझा हुआ है। और मैं धन्यवाद करना चाहूँगा जिन्होंने शुरू किया शिव बाबा का, और बाकी ऑर्गेनाइजर जो है यहाँ के बड़े भारी शालीन स्वभाव है और बड़ा अच्छा से बिहेव करते हैं, जो कि एक एग्जाम्पल है, लोगों को अनुकरणीय है, सीखने के योग्य है। और मैं बड़ा प्रसन्न होता हूँ जब जब मैं यहाँ आश्रम में आता हूँ, मुझे बड़ी भारी शांति मिलती है। तो हमारे जीवन का मकसद ही शांति है। इसमें जैसे कि हमें बताया गया कि सबसे पहले प्योरिटी चाहिए, प्योर रहिए, आप किसी से बैर भाव मत करिए, किसी के प्रति बेमनस्य मत रखिए, लड़ाई झगड़े मत करिए, तो इससे आपका जीवन जो है सुखद जीवन आप गुजार सकते हैं। परमात्मा ने हमें हमें तीन प्रकार का, एक सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण दे रखा है। तो अधिकतर इस संसार में तमोगुण में ही आप लोग आ, देखेंगे कि तमोगुण ही हो जाता है और रजोगुण से रिलेटेड है आपका फिजिकल थिंग्स जो कि हम इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा कर लिया, पैसा हो गया तो फिर क्या होता है, एक अहंकार आ जाता है और उसमें उसको तमोगुण। सत्वगुण, ये जो ब्रह्म कुमारी ईश्वरी विद्यालय फाउंडेशन है, इसका जो मकसद है वो सत्वगुण की तरफ है। जैसे गीता में भी ये इसका वर्णन किया गया है, मैं गीता का भी अध्ययन करता हूँ तो नंबर वन गीता और साथ ही इसके साथ ब्रह्म कुमारी ईश्वर विद्यालय फाउंडेशन का मुझे बड़ा भारी प्रभाव पड़ा है <clears throat> जीवन में और मैं अपने जीवन को इसमें ढाल रहा हूँ। इसमें क्या क्या उद्देश्य देख रखे हैं, सबके साथ भाईचारा, सभी के साथ मिलना और मधुरभाषी और सबसे अच्छा व्यवहार करना, गलत बुराइयों को दूर करना और अच्छे जो हमारे पूजनीय हैं, जैसे शिव बाबा हैं, हमारे परमात्मा है, आत्मा को परमात्मा से मिलाना है। इसमें कुछ लोग जो शुरू में यहाँ तक कि हम इसमें शरीर और शरीरी दो चीज़ें होती हैं। शरीर से तो हम, जैसे कि मैं रोशनलाल शर्मा हूँ तो मैं मैं शरीर से रोशनलाल शर्मा हूँ। वैसे तो आप सभी जानते हैं और आप हमें आ, बताते भी हैं कि हम क्या हैं, आत्माएँ हैं, एक पवित्र आत्माएँ हैं। आत्मा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कोई बुराई नहीं पड़ती है। ये जो मेरी आवाज़ निकल रही है तो आत्मा के थ्रू निकल रही है, तो आत्मा ही सब कुछ है। तो यहाँ भी ईश्वरीय विद्यालय में जो कि मैंने पाया कि आत्मा पर स्ट्रेस किया जाता है और समझ आए तो हर एक आदमी नहीं समझ सकता है कि आत्मा क्या चीज़ है। वास्तव में हम उलझे हुए हैं, हमारे पास चार पैसे हो जाते हैं तो हमें अहंकार हो जाता है, लो जी मेरे से आगे कोई है नहीं, और मैं और मेरापन, यहाँ जो है मैं और मेरापन ख़त्म करने के लिए ये ईश्वरीय विद्यालय जो है वो काम करता है। और यहाँ जैसे मुरली सुनाई जाती है, शिव बाबा के पास बैठिए तो आप शांति मिलती है। तो हमें क्या चाहिए? शांति चाहिए। सबसे मैंने शुरू में बोला कि सारा जीवन का उद्देश्य क्या है? शांति के लिए उलझा हुआ इंसान बड़ा भारी, कोई दौड़ लगाया, एक ने फ्रिज लिखी है बड़ा तो मैं बड़ा फ्रिज रखूँगा, मैं ये करूँगा। तो जो अपने पास है वो संसार को दीजिए। और आप क्या लेके आए थे? कुछ लेके नहीं आए, खाली हाथ आए, खाली ही चले जाएंगे, कोई साथ नहीं जाएगा। तो एक ऐसा ध्येय जो कि यहाँ विद्यालय में सिखाया जाता है कि आपके पास जो धन दौलत है तो दूसरों पर लगाइए, उसको परोपकार कीजिए। कोई गरीब आदमी है तो उसकी हेल्प करिए, कोई बीमार है उसकी हेल्प करिए। तो ये फाउंडेशन जो करता है, सारा कुछ करता है। वहाँ जा कर के माउंट आबू में मुझे बड़ा अच्छा अनुभव हुआ। वहाँ का जो डिसिप्लिन देखा, ये सारा ऑर्गेनाइजेशन बहनें ही अरेंज करती हैं। जब देखा तो वहाँ का डिसिप्लिन देखो कितना अच्छा डिसिप्लिन है। रहने की व्यवस्था देख लो, खाने की व्यवस्था देख लो। ऊपर जब माउंट आबू गए तो वहाँ का जो वो सारा जो स्वर्ग जो बना रखा है, तो वहाँ तो अनुभूति होती है कि हम हम कहाँ जीते हैं, हम क्या कर रहे हैं। तो इस समाज के लिए brahmakumaris जो है वो मैं समझता हूँ देन है। हर एक आदमी को इसके उद्देश्य पर चलना चाहिए। अगर हम इसका अनुकरण करेंगे, इसको अटेंड करेंगे तो हम सफल हो सकते हैं, जीवन में शांति पा सकते हैं। और हमारा मकसद क्या है? हम चौरासी लाख योनियों में भटके हुए रहते हैं।
एक योनि से दूसरी, दूसरी से, क्योंकि हमें गलत काम कर जाते हैं, गलत काम करते हैं तो फिर पुनर्जन्म होता है। तो मकसद क्या होना चाहिए, और होता भी है, गीता में भी उपदेश दिया है कि आत्मा को इतना शुद्ध बनाइए कि वो परमात्मा के चरणों में लीन हो जाए और आप ये चौरासी लाख योनियों से छूट जाएं। तो विद्यालय का काम भी ऐसा ही है और बड़ा अच्छा काम है। मैं अधिक ना बोलूँगा, मैं यहाँ के लोगों का, यहाँ का जो भाई खेमचंद जी है, बहन सावित्री जी है, मैं इनका भी बड़ा धन्यवादी, उन्होंने इस आश्रम को बड़ा अच्छा चला रखा है। और यहाँ कई लोग जो कि मैंने देखे, दो चार केसेस ऐसे भी देखे जो कि परिवार छिन्न भिन्न हो जाता है, हस्बैंड एक्सपायर हो जाते हैं, तो जो होती उनको भी यहाँ आश्रय मिलता है, वो आती है, उनको शांति मिलती है यहाँ आकर के, क्योंकि आपको समाज का पता ही है, समाज आजकल जीने नहीं देता है। तो मैं ऐसे भी केसेस देखता हूँ जिनका बड़ी अच्छी तरह से यहाँ देखभाल होती है और वो से, सेवा करती हैं। तो अधिक ना बोलता हूँ मैं ईश्वरीय विद्यालय की तारीफ़ ही करूँगा और ये फाउंडेशन आगे फले फूले। मैं परमात्मा से प्रार्थना करता हूँ कि ये बढ़ता रहे और हम लोग यहाँ से शिक्षा ग्रहण करते रहें। मेरी लोगों से भी यही प्रार्थना रहेगी कि यहाँ आकर के कुछ चार आ, सीखें, अच्छे विचार सीखें, अच्छा व्यवहार सीखें, ताकि हम कुरीतियों से और ये जो हमारी नशे की और दूसरी जो बीमारियाँ पड़ी हैं उससे हम दूर रहें। यहाँ ये सारा ही सिखाया जाता है। ओम शांति।